हेलो अब्रिवन वेल्कम बैट टो एके पॉली दोस्तों हम सब ब्यम्मी में साफ्ट करेंग एंड इसेंट्री की श्टुडी कर रहा हैं जिसमें दोस्तों आज इसका लेक्चर नमबर टू है और इससे पहले हमने एक लेक्चर प्रोवाइड कर दिया है यद उसे ना देख्य लेक्चा हुआ है ठीक इसको अम लोग इस लेक्चर पूरे अच्छे तरीके देखेंगे ठीक है लेकिन दोस्तों आप लोगों से यह निवेदा में कि यह पिछला लेक्चर नहीं देखें तो उसे जरू देख रहे हैं तो दोस्तों चलिए देखते हैं इसेंट्रिक मतलब अन्दर्णक के बारे में तो दोस्तों देखें इसका जो चाहन क시 Okay इस तम पूछा कशकल पूछा जाता अब कि उत्केंद्र क्या है इसके उप्योग बताई है एवं इसकी क्रिया वीदी वह इस चित्र सहीद बताना है ठीक है इस प्रकास यह कोश्चन पूछा जाता है ठीक दोस्तों तो सेंपल हम वो इसी तरह से देखेंगे और पारा टापिक दिया हो हम लोग पढ़ेंगे अदूसर सबसे पहला कोश्चन यह वाला देखेंगे कि उत्केंद्र खोरता क्या है ठीक तो चलिए सबसे फ़रे देख लेते हैं उत्केंद्र खोरता क्या है तो दोस्तों ध्यान दीजिए पहले समझने का प्रयास किजिए उसके बाद यहां से आप लोग अपने नोटबुक पे इस इसके द्वारा बड़ी साप्ट की घुमाओ गति से लगु पश्चागन गति प्राप्त की जाती है बोली इतना समझ पाए तो चलिए दोस्तों अब दिख लेते हैं इस एंटिक मतल्व उत्केंद्र के उपयोग के बारे मतल्व इसका उपयोग किया जाता है तो धांदीज इसके बारे में भी आप लोग अच्छे जानगे दोस्तों किसके उपयोग छोटे पंप प्लंजरों वालों तर्था यांत्री इस्टोकरों आधी को चलाने में किया जाता है आई होप आपको यह भी समझ आया तो चादी दोस्तों अब देख लेते हैं यह चीज आओ कि इसक अब तीसरा जो होता है उतके अंदर डंड होता है ठीक है यह मुखे उसके इसके तीन होते हैं इसेंट्रीक आयो आपको अच्छे समझ देआ होगा दोस्तों तो चलिए इसको हम लोग इसका के मांदर से भी आपर देख लेते हैं सिम ऐसे ही है ठीक हाँ तो देखें पर अब हम लोग देखेंगे इसकी मतवत्केंद्र की क्रिया के बारे में ठीक है एक है ओडों उससे पहले हम लोग इसके डाइग्राम के बारे में देखेंगी कि debated गारे पहले कैसे बनता है डाइग्राम देखने पार दोस्तों क्रिया भी दिखो भी यहां पर उताज़ देंगे ताकि आप लोग इसके साथ लेकर अच्छे सिभब पढ़ लेंगे, बुरा अच्छे से किल्यर हो जागा आपको कंसेप्ट, तो चलिए इसे जो आनों रफ करते हैं और आगे बढ़ते हैं, तो चलिए दोस्तों, अब देख लेते हैं, सेंट्री की क्रिया के बारे में, ठीक हैं, तो सबसे पहल सबसे पहले हैं, क्रिया ही बता रहे हैं, त्विताराल हैं, एक सिह होता है, इस प्रकार से, एक सी उता है, ठीक है ना, जिसके केंदर से, यहां पर मालीजी इस प्रेगा से एक केंदर बना देजिए, ऐसे, ठीक है ना, जिसके केंदर से, ठीक है न, जिसके केंदर से कुछ दूरी पर, ठीक है न, एक छिदर बनाए जाता है, ठीक है, एक छिदर बना जाता है, मालीजी कि इसे साट लगा होता है कि highlyaudio की साहजता से सुउब को जोड़ा जाता है कि इस प्रकाश से कुण्जी की सहायता से साप्ट पर इसे जोड़ा जाता है सिव को जो और कुण्जी की सहायता से साप्ट पर जोड़ा जाता है और सिव की परिदी से होता हुआ सिव की परिदी से होता हुआ इस प्रकार से देखे सिव की परिदी से होता हुआ एक उभार या खाचा लगा होता है इसे उभार या खाचा बोलता है ठीक है क्या बोलता है उभार या खाचा ठीक है ना स्तिव की परिदी से होता हुआ एक उभार या खाचा लगा होता है यहीं दोस्तों होता है सिव खाचा लगा होता है और इस खाचे से मतलब और इस खाचे से दो इस ट्रेप बोल्ट जूड़े होते हैं यहाँ पर नीचे भी इस प्रेप बोल्ट जूड़े होते हैं इस प्रेप यहाँ पर रहेगा दो इस ट्रेप जूड़े होता है उसके यह कहेंगे कि स्यूज होता है यह दो इस ट्रेपों से घिरा हुआ होता है ठीक है यहाँ से अगत मियस्त्रेप फश्या अन्हान झुड़े होता है यह द्थ大的 जूड़ेंगे यहां यहां से यहज्ड़ेंगे ठीक है JEFF देखें यहां से जो है उतके अंदरें डंड जोड़ेंगे इस प्रगा से उतके अंदरें डंड जुड़ा होता है वो भी बोल्टोर के सायता से है, दू उतकेंदर के बोल्टोर के सायता से जुड़ा होता है, जुड़ा होता है, देखें इसके आखिणर के अलोगा, को दोस्तों इसे बोलता हैं के पूलु के नद्रग बोले इतना सह नो inverter तो दोस्तों यह होता इसकी करिया वीदी होती है है और लिखेंगे इसे यहां पर ऐसे इतना होता है जिसके एक सीरे पर दो पूल्टों से कसा लगा होता है रहता है तो इसलिए उतके फिर एकर किसीनि अंग के वे पाइट जोड़े जाते हैं जो पस्चात करोया ठीक है क्या है पश्चार उद्ध करता है इसलिए मसीन के जो पश्चार उद्ध करने वाले अंग होते हैं वो इससे जुड़े हुए होते हैं ओके दोस्तों यह होता इसके क्रिया और धान देजिए इसको माल लेती है जो साट का किंद्र इसे भी माल लेता है और यह स्यू का किंद्र जो होता है इसे यह माल लेता है ठीक है तो धान देजिए स्यू के किंद्र तथा साट के किंद्र कि तेश्च की दूर ही कोई पूद कर one दो करते हैं ऑप दो करते हैं ओप पैंट कि पे माव जो फो आरे यां फिर इसी कर तर्जा भी करते हैं ईसको क्या जाते हैं स्पा खाते हैं कि दोस्तों इसे को गिए था का डायी ग्राम पूरा ओके तो दौस्तों चरिए इसे वह स्ये मों रख करता है और अब देखिले इसकी क्रिया विध को आपने देते हैं जिसको अपना अच्छे प्रसान में आवा तो ठीक है दोस्तों चली इसे अब रफ करता है ओके तो चली दोस्तो ध्यान दिजिएगा इसे चीज नहीं लिखे है यहां आप लोग इसे ध्यान दिजिएगा इसकी क्रिया को लिख दी है अपको डाइग्राम के मादर में से भी हम बता दी है यदि आपको अच्छे समझ में आगा तो आप लोग ऐसा अपने आप से लिख सकते हैं तो ध्यान दीजिए आप पर वेसे यदि जो लोग ने समझ पाए होतना यहां से भी कुछ समझ लेंगे अच्छे से आ जाएगा ठीक है अपर अपने लोट भूक में जरूरता लेंगे ताकि एकजाम के टाइम अब लोग पढ़के जाएंगे तो आपको अग्दम तैयारी अच्छे सोगी ठीक है ना तो ध्यान देजिए दोस्तों देखें इसकी क्रिया को शिव पर इसके केंदर से कुछ हटकर एक खिदर बना जाता है जिसपर साथ लगा होता है तता Sinn को खुंझी की सहहाजता से लगाया जाता है शिव कि परीदी पर एक उभार्या खाचा लगा होता है जिससे श्ट्रैप बोल्ट जुडे होता हैं ओर सिव को घेरे हुए दो श्ट्रैप लगे होते हैं जिसके एक तरफ उत्केंद्रा डंड लगा होता है इस पेकार श्ट्रैकों के बीच सीव सोतंता पुर्वा घूंता रहता है और इस पेकार साप्ट के साथ सीव के घूमने से उतकेंदर डंड पश्चागर गति करता है जिससे पश्चागर गति करने वाले अन्य मसीनियंगों को जोड़ा जाता है जिसमें सीव तथा साप्ट के में लिनाधि bên इक पती बीच की दूरी इड में दस्से के ऑन डर क्रिश्ट है अज दोस्तों आपको अच्छेष समझ में आऊए ऑगा फ़र समें रहेते हैं तो चैम एक्षोटे बाते लिटाने काशन के करें दर लेकिने समय का पकले की है और एक चीज़े देखे इसको जो दो चीज़ बता जा रहे है ओभी उसमें दिख दीजिएगा ठीक देखे किया मत्सक्त के बारे बता रहे है तो इसके जो तीन होते हैं उतके अंदर कमाल जी आपड यहां पर हो गया दो चीज़ें होता क्या है एक रूप से दूसरा इस ट्र करते हैं अबनों सीव और इस टाइप के बारे में ओके तो धहां से देखिएगा जो स्यू होता है वो देखे इसे उतकेंदरक स्यू या फिर उतकेंदरक पूली या चक्ति भी करते हैं इसके केंदर से कुछ हटकर एक छित दना होता है कि कोसाट पर एक कुल्जी की सहाता से तर एक सी काल किसा द ध temples स्यू की पर सिधि की पर एक खाछा लगा होता है इसकी सहाता से लहाट है जाता है इसे भी तथा निचली स्ट्रैप भी कहते हैं जो सिव को घेरें वे लगे रहते हैं इसके अंदर की और एक खाचा लगा होता है जिनके भी इच सिव फसा होता है तथा दोनों स्ट्रैपों को मेदू इस पात बोल्टों द्वारा जोड़ा जाता है यह ढहलवा लोही के बनाया जाते हैं और आप सकता उसार इन्हें पीटल खाचा या फिर पीटबा लोही के भी बनाया जाता है ओके आई हो दोस्तों आपको यह अच्छे समय में आवा तो चलिए इसे जो रफ करते हैं और देख लेता है हम लोग की इसेंट्रिक एंड क्रैंक में अंतर के बारे में ओके रराफ करता हैं और इन दों पार्ट हम देख लेते हैं क्योंकि दोस्तों यह दो जो पांओ यह से बहुत इंपर्टेंट है और यह जो आपको लेक्षर बता है यह एक ही कोश्चन पूछता है दोस्तों बहुत ही अच्छा खासा नमल पूछता है और यह कई बार पूछा गया है अब तक जामें ठीक है ना तो दोस्तों इसे भी अच्छे साथ तयार करनेजीगा तो चलिए किसा रफ करता है तो चलिए दोस्तों अब देख लेते हैं हम लोग क्रांथ तथा इंद्रक में अंतर के बारे में ओके तो ध्याजीए को दोस्तों या तथा ड्याए और मुखिए साथ तथा उत्के मिलंग के औलबेर और लस्त दोनों इस ना ना क्राइंक पीन इतनी बड़ी हो जाती है कि यह साप्ट को ढख लेती है जिससे साप्ठ में दिखाई नहीं देता है ओके वह उतके नरक की दसा में साप्ट की निरंतरता भंग नहीं होती है जिसका करने मतले है कि जो उतके नरक की दसा में साप्ट होती है उसकी मतले की निरंतरता भंग नहीं होती है तुद्धानि जी चौत्था इस्ट्रह सिरु तफा स्ट्रैप में अथी घरसर के कारण पश्चाग्रगति को साप्ट की घुमाओ गति में नहीं बदला जा सकता ओंग तो उस गति को हो वह बदल सकते हैं न इसदर को सफट के घुमाओगती नहीं बदल में जासकता पर एक किया होता है तरह सबस्क्राइब करिंड उठा के साफत के घुमाओगती चेक्ट में बदल द पघंड़ते. और उतकेंद्रक में क्या होना है ? उतकेंद्रक में गुमाव गलत को पश्चा अग्यवेधिया में बहुता है आई होव दोस्तों आपके ढवी अच्छे समझेए Keller रहें आगा तो चलिहें जो आपनों को नुमेर्कल स्टाट जिसको परणे में और भी मजह आगा ठीक है और इससे अच्छे सापनों पढ़ते रहें तो दोस्तों अच्छे तो याइग करते रहें जयें बाइबार टेक केर